तो हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब दोस्तो स्वागत है आपका अपने चैनल आर्मी वोई पे दोस्तो आज मैं जो आपको भरती के बारे मैं बता रहा हूँ जी आपका रेली भरती है जो कि आपका आगरा का भरती है ठीक है तो दोस्तो भरती से ओपन भरती से रिलेटे जितनी भी आपको जनकारी चाहिए उसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें उसे आपको रिलेशन भरती ओपेन रैली इसकी सारी जनकारी इस चैनल पर आपको मिल जाएगी तो आईए देखते हैं आपका अगरा का भरती कब है और कहां पर है तो दोस्तों इसका जो आपक आपका रैली होगा वह होगा आपका इगल ग्राउंड मत्हुरा कैंट में नियर वेटनेरी कॉलेज ठीक है तो आपका वेटनेरी कॉलेज के पास में है इगल ग्राउंड मत्हुरा में यह आपका भरती है आपका 22 फेवरोरी 2020 से 15 मार्च 2020 तक चलेगा ठीक है आईए आपको पता दे कौन-कौन से लोग जा सकते हैं इस बरती में तो जो डिश्टी के लोग जा सकते हैं वो आपका आगरा, मतुरा, हत्रज, खसगंज, अलिगर, फिरोजाबाद ये जितने डिश्टी के जितने भी लोग है सारे लोग जा सकते हैं 22 तारी को आप इगल ग्राउंड मतुरा केंट के पास जो वेटिनेरी कोलेज है वहाँ होगा आपका रेली भरती ठीक है और इसका जो ओनलाइन एप्लिकेशन आपको करना रेइस्टेशन करना है वो आपको 2 जैनवरी 2020 से 15 फेबरवरी 2020 तक कर सकते हैं तो जो भाई अभी तक नहीं किये हैं वो जाकर अपना जल्दी से रेइस्टेशन करा ले ठीक है अब और आपका जो एड्मिर काड है वो आपका 16 फेबरवरी से लेके 21 फेबरवरी तक आपके मेल आईडी पर आ जाएगा ठीक है यह आपको पता देते हैं कौन-कौन सा बरती है यह आपका 16 जीडी परसेंट एगर्गेटेड और 33 परसेंट इस सब्जेक्ट में ठीक है उसमें आपको सारे सब्जेक्ट में 33 होना कंपल्सर ही है नेक्स देख लेते हैं जो आपका सोल्जर टेक्निकल का है दोस्तो इसका भी आपका एज साड़े सातरह से तेईस है यह आपका 10 प्लस 2 होना च बिरूरी है ठीक है आई नेख देख लेते जो आपका इस सवावल Code का है इस्टोर कीपर ठीक है । ये आपका wok Tah populations साइसे साल तक इसका भी है ये भी आपका 12 पर साइंस किसी भी च्यूंग को कोई बात नहीं आपको जा सकते हैं रेकिन इसमें आपको 60% माक्स होना चाहिए और 50% आपको हर एक सब्जेक्ट में होना एकदम compulsory है ठीक है 50% अगर हर एक सब्जेक्ट में है तो आप जा सकते हैं ठीक है लेकिन आपका टोटल 60% होना चाहिए आइए नेक्स देख लेते हैं यह आपका ट्रेंड मैन सोजर ट्रेंड मैन का है जो टेंट पास का है इसमें आपका एस साहड़े सत्रह से त्याय साल तक है इसमें आपको क्वैलिफीकेशन आपका करेंट पास होना चाहिए और मिनिमंम नंबर आपका 33% होना चाहिए अगर ठीक है आये नेक्स देख लेते हैं इंस्ट है आपका सोलजर ट्रेंड मैं जो आठ पास पर है इसमें भी आपका यह जो ही है साड़े सतर से तेईस और इसमें आपको एट क्लास पास होना चाहिए और इसमें भी आपका कमेंट करके पूछ सकते हैं ओके दोस्तों थैंक यू जय हिंद जब तलक ना रुकेंगे कदम चल पड़े हैं